कैसे हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने प्रकाशिकी यंत्र के बारे में बातें की थी। तो सबसे पहले जान लीजिए कि हमारी चल रही है परीक्षाओं की तैयारी और यूट्यूब के प्लेटफॉर्म में ये वीडियोस तो आपको अवेलेबल हैं ही, लेकिन इसके साथ साथ हमारे एप्लीकेशन में भी इस वीडियो के साथ साथ एडिशनल कंटेंट जैसे कि mind map, short notes, important questions, ये सारी चीज़ें भी दिखाई देती हैं। तो आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करें या हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लेकिन हमको ये ज़रूर बताएं कि आप हमारे साथ हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने यहाँ पर जो है पहले सामान्य सूक्ष्मदर्शी के लिए जो है एक रेखा चित्र बनाया था, किरण आरेख बनाया था। यहाँ पर हम लोगों ने उसकी आवर्धन क्षमता के बारे में बात की थी। फिर हम लोगों ने संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए भी एक किरण आरेख बनाया था। इसको ज़्यादा अच्छी तरीके से समझने के लिए हमारे पास में ये एप्लीकेशन था, मतलब ये डायग्राम था जिस पर हम लोगों ने इसकी आवर्धन क्षमता के बारे में बातें की। अब जो है ये हमारे पास में दो, दो स्थितियां हैं। एक जहां पर इसका प्रतिबिंब किसी निश्चित दूरी पर बन रहा हो, जिसे जो है डिस्टिंक्ट विजन की न्यूनतम दूरी कहा जाता है, मतलब साफ देखने की न्यूनतम दूरी। इसके अलावा हमारे पास में अनंत पर बनने वाले प्रतिबिंब की बात भी थी। हम लोगों ने दोनों के लिए आवर्धन क्षमता देखा और इसके बाद में जो है आज हम बात कर रहे हैं स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर प्रतिबिंब के लिए खगोलीय दूरदर्शी का नामांकित रेखा चित्र। आपको मैं बता दूं कि जो है यदि हम जो है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की बात करें, यहाँ पर भी हमारे पास में दो लेंस होते हैं, क्योंकि यह वस्तु के ज़्यादा करीब होता है इसलिए इसको ऑब्जेक्ट लेंस कहते हैं, और ये क्योंकि जो है हमारी आंख के ज़्यादा करीब होता है इसलिए इसे आई लेंस भी कहते हैं। इसी प्रकार हमारे पास में जो संयुक्त सूक्ष्म मतलब दूरदर्शी होती है उसमें भी हमारे पास में दो लेंस होते हैं। हम देख लेते हैं, ये जो है मान लेते हैं कि हमारा पहला लेंस है और इस पहले लेंस पर जो है अनंत से प्रकाश की किरणें आ रही हैं। क्योंकि प्रकाश की किरणें अनंत से आ रही हैं इसलिए ये किरणें एक दूसरे के समांतर होंगी। अब एक दूसरे के समांतर किरणों में से एक तो जो है हम लोगों ने कहाँ से गुजार दी, ऑप्टिकल सेंटर से ओ से गुजार दी। प्रकाश की केंद्र से गुजरने वाली कोई भी रेखा या किरण जो है अपने मार्ग से विचलित नहीं होती है, लेकिन ये दूसरी जो किरण है यह अपने मार्ग से विचलित होगी और यह फोकस से होकर गुजरेगी, तो यह फोकस से होकर गुजरेगी तो हमको जो है यहाँ पर प्रतिबिंब दिखाई देगा। ये प्रतिबिंब हमारे पास में आ गया। अब इस प्रतिबिंब के बाद में यह प्रतिबिंब हमारे आई लेंस के लिए हमारे आई लेंस के लिए किसका काम करेगी? यह प्रतिबिंब हमारे आई लेंस के लिए वस्तु का काम करेगी। तो ये किरण यहाँ पर आई, ये किरण यहाँ पर आई और ये अपवर्तन के पश्चात जो है आ, वापस जो है अपने मार्ग से मुड़ेगी और इस प्रकार से जो है हमको दो किरणें नज़र आती हैं। अगर हम इनको पीछे लेकर जाएंगे, अगर हम इनको पीछे लेकर जाएंगे तो हमको यहाँ पर प्रतिबिंब नज़र आता है और यह प्रतिबिंब जो है वह दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर यानी कि डी दूरी पर बन रहा है। अब यहाँ पर यदि हम जो है इसकी आवर्धन क्षमता निकालने का प्रयास करें तो हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि यहाँ ई से जो है बनने वाला यह कोण, इसको हम अगर बीटा मान लेते हैं और यहाँ जो है जो किरण जो है हमारा कोण बना रही है मुख्य अक्ष से, इसको अल्फा मानेंगे तो यहाँ पर भी हमको अल्फा कोण मिल जाता है। अब हमारे पास में जो है सूत्र है m बराबर बीटा बटा अल्फा, ये जो है कोणीय आवर्धन क्षमता का सूत्र है और इसे हम बोल सकते हैं टेन बीटा बटा टेन अल्फा, ठीक है। अब जो है कोणीय आवर्धन के लिए टेन बीटा का मान निकालना चाहें तो आप देखिए कि ये जो है हमारे लिए ए और ये हमारे लिए बी है, ठीक है, और ए डैश और बी डैश है क्योंकि यह इसके लिए प्रतिबिंब है और इसके लिए ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ पर जो है अगर हम सूत्र निकालना चाहें तो यहाँ देखिए ओ और ए डैश और यहाँ पर ई रख देते हैं तो ओ ए डैश, भाई आपको जो है टेन अल्फा निकालना है, पहले टेन बीटा निकालते हैं तो ये हो जाएगा A dash E, A dash E बटा, और यहाँ पर जो है ये जो लंबाई है ये क्या हो जाएगी, तो अच्छा हमको जो है लंब बटा आधार करना है तो ए डैश बी डैश बटा ए डैश ई, ये जो है हमारे पास में सूत्र बनेगा। क्या बनेगा, ए डैश बी डैश बटा ए डैश ई, और यहाँ पर बनेगा, यहाँ देखिए ए डैश बी डैश बटा ओ ए डैश, तो ए डैश बी डैश बटा ओ ए डैश। अब यहाँ पर हम देखते हैं ए बटा बी पूरे के बटा सी बटा डी, और ये सूत्र लगाएंगे तो ये हो जाएगा एम का मान O A dash O A dash बटा ए ई डैश, और यहाँ से जो है हमको भाई ये जो है देखिए ये क्या है, तो यहाँ पर जो है अगर हम एक, एक चीज़ और जोड़ दें, क्या आप बताइए, यहाँ पर ओ ए डैश और ए ई डैश है, इसका जो है अगर हम जो है सूत्र निकालना चाहें तो हमको जो है यहाँ पर ओ ए डैश और ए ई डैश ठीक है, तो ये आवर्धन क्षमता के लिए जो है हमारा सूत्र हो गया। अब इसका जो है सही सलामत रेखा चित्र जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये किरण आरेख है, यहाँ पर जो है हम लोगों ने वही चीज़ें देखी हुई हैं। एक निश्चित दूरी पर बनने वाला प्रतिबिंब हमको ऐसा दिखाई देता है जहाँ पर ये डी है और यहाँ पर वी और यू ई है, ठीक है। इसके अलावा यदि आप चाहें तो जो है अब आप क्या कर सकते हैं कि हमसे दूसरा प्रश्न पूछता है और वो प्रश्न है कि यदि जो है अंतिम प्रतिबिंब जो है अनंत पर बन रहा हो, ऐसी स्थिति में जो है किरण आरेख खींचिए और ऐसी स्थिति में जो है हमको क्या करना है, देखिए यहाँ पर जो है हम पहले ही ऑब्जेक्टिव लेंस बनाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो है हमारी एक किरण जो है वो प्रकाश केंद्र से होकर गुजर रही होगी जो अपने मार्ग से विचलित नहीं होती है। इसके अलावा दूसरी एक किरण जो कि पहली किरण के समांतर आ रही है, समांतर आ रही है तो समांतर बना लेते हैं, और ये जो है ये अपने मार्ग से विचलित होकर एफ से होकर गुजरते हुए यहाँ पर प्रतिबिंब बना रही है। इस प्रतिबिंब का नाम बी डैश ए डैश रख देते हैं। अब यहाँ जो है ये जो किरण हमारे सामने नजर आई, इसमें से जो है अब क्या होगा कि यह जो है ऑब्जेक्ट की तरह यानी कि यह वस्तु की तरह हम व्यवहार कर रही होगी। इसमें से एक किरण जो है हम समांतर भेजेंगे जो कि अपवर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरेगी। इसके अलावा दूसरी किरण जो है वो इस तरीके से आएगी और यह भी इसके समांतर निकल जाएगी और यहाँ पर जो है बनने वाला प्रतिबिंब हमें अनंत पर नज़र आएगा। यहाँ पर भी जो है जब हमें आवर्धन क्षमता निकालनी होगी तो यहाँ ई से जो है हम ये एंगल ले लेंगे बीटा, और क्योंकि ये एंगल अल्फा है तो ये वाला भी एंगल अल्फा ले लेंगे, और इस प्रकार से अगेन m का मान हो जाएगा बीटा बटा अल्फा, और हम इसको इसके लिए जो है आवर्धन क्षमता, कोणीय आवर्धन क्षमता का सूत्र निकाल पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए जो है सही ढंग से बनाया हुआ किरण आरेख आपके सामने है और इस प्रकार से जो है हमसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप जो है बहुत अच्छे से तैयारी कर लें तो आपको ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से यानी कि पूरे के पूरे प्रकाशिकी से चौदह के चौदह नंबर मिलेंगे। आने वाले वीडियो में हम तैयारी शुरू करेंगे वेव ऑप्टिक्स की यानी कि तरंग प्रकाशिकी की, और आप सभी तैयार रहें तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।